नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में मैं लेकर आ गया हूं Delhi subordinate service selection board की तरफ से जो आपके जूनियर इंजीनियर सिविल का पेपर हुआ है तेईस अक्टूबर को, थर्ड पारी में पेपर है। तो इसमें स्पेशली इस वीडियो में बात करेंगे जो ट्वेंटी क्वेश्चन जीके के पूछे गए हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले किसी भी एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं। और ये सभी क्वेश्चन अपन एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिए। बाकी इस pdf फाइल में आपको 20 क्वेश्चन मिल जाएंगे रीजनिंग के, 20 क्वेश्चन मैथ के मिल जाएंगे, 20 जीके के हैं, 20 यहाँ पे हिंदी ग्रामर के हैं और 20 ही इंग्लिश ग्रामर के हैं। और इसकी pdf फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। और दोस्तों आप में से किसी भी कैंडिडेट ने यहाँ पर DSSSB में जेई का एग्ज़ाम दिया है तो इसके अलावा जो भी पेपर है आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर है, तो यदि आपके पास पेपर है तो ज़रूर व्हाट्सएप कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके इस शिफ्ट में जो ट्वेंटी जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कौन से हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी, कौन सी खिलाड़ी दर्शाए गए खेलों से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर खिलाड़ी हैं और कौन से स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं वो दर्शाए गए हैं और कौन सा यहाँ पे सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें ऑप्शन चार करेक्ट हो जाएगा, मारिया शारापोवा। इसमें दे रखा है जिम्नास्टिक, तो मारिया शारापोवा है, ये जिम्नास्टिक से बिलोंग नहीं करती हैं, इसका स्पोर्ट है टेनिस है, जो कि रसिया के एक प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है मारिया शारापोवा। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी पर्वत शिखर भारत में स्थित हैं? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा, कामेट, नंगा पर्वत और नंदा देवी। कामेट पर्वत जो कि उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में है और तिब्बत की सीमा के निकट स्थित है, तो ये उत्तराखंड में आपका कामेट। नंगा पर्वत की बात करें तो नंगा पर्वत जो कि दुनिया की नौवीं सबसे ऊंची चोटी है नंगा पर्वत, और ये पर्वत दोस्तों गिलगित बल जो बल्तिस्तान है और ये पाकिस्तान द्वारा नियंत्रित है, हालांकि ये भारत का क्षेत्र है, तो ये भी भारत में आ जाएगा आपके नंगा पर्वत। नंदा देवी की बात करें तो नंदा देवी ये उत्तराखंड में है, जो कि भारत की दूसरी और विश्व की तेईसवीं सर्वोच्च चोटी है नंदा देवी, और इससे ऊंची व देश में जो सर्वोच्च चोटी है भारत में वो है कंचनजंगा। कंचनजंगा के बाद जो नंबर आता है भारत की सर्वोच्च उच्च चोटी की वो है आपकी नंदा देवी, ये उत्तराखंड में है। तो ये तीनों ही पर्वत आपके भारत में हो जाएंगे, कामेट उत्तराखंड, नंदा देवी उत्तराखंड, नंगा पर्वत है ये भी भारत के क्षेत्र में है गिलगित बल्तिस्तान में। और बाकी बात करें यहाँ पे एक दे रखा है गुरला मंधाता, तो गुरला मंधाता ये तिब्बत में है, मानसरोवर झील के पास से हिमालय का पर्वत है, तो ये तिब्बत हो जाएगा चाइना का। मकालू की बात करें तो मकालू ये नेपाल और तिब्बत में दोनों में है, नेपाल और तिब्बत के क्षेत्र में है मकालू पर्वत, जो कि यहाँ पे विश्व की पांचवी सबसे ऊंची चोटी है। मकालू कौन सी है? फिफ्थ है। अब बात करें जो प्रथम सबसे ऊंची चोटी कौन सी है विश्व की, तो वो एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट है, प्रथम है। सेकंड की बात करें तो आपकी केटू हो जाता है। थर्ड यहाँ पे कंचनजंगा है और चौथी हो जाएगी आपके लोहत से, क्या है, लोहत से आपके चौथी है। और पांचवी यहाँ पे मकालू पर्वत है। और ये मकालू पर्वत कहाँ पर है, तो नेपाल और तिब्बत की सीमा पर है। और यहाँ पर नमचा बरवा, नमचा बरवा ये भी चाइना में है, तो ये तीनों ही भारत में नहीं है, ऑप्शन ये वाला रॉन्ग हो जाएगा। नंगा पर्वत ये भारत में है। और धौलागिरी, धौलागिरी भी जो नेपाल में है तो भारत में नहीं रहेगा। और नमचा बरवा, तो नमचा बरवा ये भारत में नहीं है, चाइना में है, तो ये भी भारत में तीनों नहीं है। नमचा बरवा चाइना में, गुरला मंधाता तो ये तिब्बत चाइना में हो जाएगा। और कामेट ये हालांकि भारत में है, लेकिन सभी का पूछा, सभी विकल्प आपके भारत में होने चाहिए। अगला सवाल, एक महान नाटककार थे जो अपने नाटक उत्तरारामचरितम के लिए बहुत विख्यात हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा भवभूति। भवभूति एक महान नाटककार थे, भवभूति संस्कृत के महान कवि और सर्वश्रेष्ठ नाटककार थे और उनका एक नाटक है उत्तरा रामचरितम। उनके तीन जो प्रमुख नाटक हैं, एक है दोस्तों महावीर चरितम है, महावीर चरितम है, और सेकंड यहाँ पे उत्तरा राम चरितम जो दे रखा है, एक और है मालती, इनका है मालती माधव। ये तीन प्रमुख नाटक हैं इनके भवभूति, जो कि संस्कृत के महान कवि और सर्वश्रेष्ठ नाटककार हैं और उनके नाटक कालिदास के नाटकों के समतुल्य माने जाते हैं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आप अभी एसएससी और रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जो बेस्ट स्टडी मटेरियल रहेगा प्रीवियस ईयर के पेपर, यहाँ पर रेलवे के सभी दस एग्जाम जो दो हज़ार अठारह उन्नीस में हुए आप देख सकते हो। डिस्काउंट डील के तहत आपको मिल रहे हैं एट्टी फाइव रुपये में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेमेंट की लिंक है, पेमेंट के बाद यहाँ पर आप व्हाट्सएप कीजिए, तुरंत pdf फाइल आपको मिल जाएगी। और, और ये सभी एसएससी के पेपर भी इसी टाइप से अवेलेबल है, सभी की लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। नेक्स्ट वन यहाँ पे प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था या सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्यरत न हो। ऊपर वर्णित नियम कौन सा है? तो ये गति का प्रथम नियम, गति का प्रथम नियम जिसे जड़त्व का नियम कहा जाता है। जड़त्व का नियम क्या कहता है? कोई वस्तु यदि स्थिर है तो वो स्थिर बना रहेगी और गतिशील है तो वो गतिशील बना रहेगी जब तक उन पर कोई एक्सटर्नल बाह्य बल काम नहीं करता है। तो ये इसमें बताया गया जो कि गति का पहला नियम जड़त्व का नियम है। दूसरे नियम की बात करें तो संवेग संरक्षण का है और तीसरा है क्रिया प्रतिक्रिया का। अगला सवाल यहाँ पे, निम्नलिखित में से किसे हिरण्यगर्भ के अनुष्ठान का परिणाम माना जाता है? तो यदि हिरण्यगर्भ का अनुष्ठान करा दिया जाए तो यहाँ पर क्या रिजल्ट माना जाता है कि ऐसा सोचा जाता है कि बलिदानकर्ता का बलिदान उसे क्षत्रिय के रूप में पुनर्जन्म की तरफ ले जाता है। तो क्षत्रिय के रूप में उनका पुनर्जन्म होगा यदि वो हिरण्यगर्भ का अनुष्ठान करा देता है। नेक्स्ट यहाँ पे केंद्रीय बजट 2019 ने सभी ग्रामीण परिवारों को हर घर जल कब तक सुनिश्चित करने के लिए जल जीवन अभियान, जो जल जीवन मिशन है जिसकी यहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस, जो स्वतंत्र दिवस है, उस पर लाल किले की प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित करते हुए मोदी ने कहा था कि देश में अभी करीब 50 फीसदी परिवारों को पाइप के जरिए पानी नहीं मिल रहा है और जल संकट का उल्लेख करते हुए प्रधानमंत्री ने जो ये जल जीवन मिशन का प्रारंभ किया है और इसका टारगेट रखा गया है 2024 तक हर घर जल सुनिश्चित किया जाएगा। टारगेट पूछा है जो कि 2024 तक है और बजट में इसकी घोषणा की गई है जो केंद्रीय बजट 2019 में। निम्नलिखित में से किस फिल्म ने दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी जो सार्क हैं S double A R C South Asian Association for Regional Cooperation film महोत्सव 2019 में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो सार्क की तरफ से जो यहाँ पे फिल्म महोत्सव हुआ है 2019 में, इसमें सर्वश्रेष्ठ जो फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है उस मूवी का नाम है नगर कीर्तन। क्या नाम है? नगर कीर्तन, जो कि एक ट्रांस वुमन और फ्लोटिस्ट की प्रेम कहानी है, जिसमें एक तो आपके रिद्धि सेन और ऋत्विक चक्रवर्ती हैं। तो इस मूवी में नगर कीर्तन इसका नाम है और इस मूवी ने सार्क का फिल्म महोत्सव 2019 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है। और ये जो हुआ है यहाँ पे फिल्म फेस्टिवल सार्क का, तो ये इसका नवा संस्करण है, नाइन्थ एडिशन है। और कहाँ पर हुआ तो श्रीलंका, कोलंबो में या, यहाँ पर ये पुरस्कार दिया गया है, कोलंबो श्रीलंका में। और दोस्तों इसमें और भी पुरस्कार दिए जाते हैं सार्क के जो फिल्म फेस्टिवल है। इसमें जो बेस्ट शॉर्ट मूवी की बात करें तो इसमें भी एक भारत की मूवी को मिला है। बेस्ट शॉर्ट मूवी का जो पुरस्कार दिया गया है वो दिया गया है ना बोले, जो बेस्ट शॉर्ट मूवी है ना बोले वो हरम, तो इसको मिला है ना बोले वो हरम। और ये एक 20 मिनट की जो डेब्यू डायरेक्टर है इसके नीतीश पतन हैं, तो इनकी ये शॉर्ट मूवी है। और सार्क की बात करें जो दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है तो हेडक्वार्टर है काठमांडू में। कहाँ पर है सार्क का मुख्यालय? काठमांडू में है। और ये स्थापित हुआ था 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को हुआ था। और वर्तमान में इसके 8 सदस्य देश हैं, जिसमें आपके अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका हो जाएंगे। नेक्स्ट वन यहाँ पे अठारह सौ छप्पन में किस गवर्नर जनरल ने फैसला किया कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद उनके वंशजों में से किसी को भी राजा के रूप में मान्यता नहीं दी जाएगी? तो बहादुर शाह जफर, इन्हें बहादुर शाह द्वितीय भी कहा जाता है और ये मुगल वंश के अंतिम शासक थे। ये फैसला किया था दोस्तों अठारह सौ छप्पन में गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ने ये फैसला किया। तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो अंतिम मुगल सम्राट थे ये बहादुर शाह द्वितीय और इनका जो शासनकाल रहा है वो अठारह सौ सैंतीस यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन तक, अठारह सौ सैंतीस से 14 सितंबर अठारह सौ सत्तावन तक 19 साल यानी लगभग 20 साल के आसपास रहा है इनका शासनकाल। और प्रथम की बात करें, प्रथम मुगल शासक आपको पता होना चाहिए बाबर हैं। बाबर के शासनकाल की बात करें तो 1526 से लेकर 1530 तक बाबर का शासनकाल रहा है। और ये जो बहादुर शाह द्वितीय हैं, बहादुर शाह जफर, ये हैं आपके अंतिम मुगल बादशाह। और यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बाद ब्रिटिश द्वारा इन्हें अपदस्थ और ब्रह्मा में निर्वाचित कर दिया गया था। अगला सवाल यहाँ पे, भूख की संतुष्टि का एहसास मस्तिष्क के किस हिस्से से जुड़ा हुआ है? तो भूख की संतुष्टि, भूख लगी है या फिर भूख आपके नहीं लगी है, भरपेट हो चुका भोजन, तो इसकी संतुष्टि का एहसास मस्तिष्क के किस हिस्से में किया जाता है? तो मस्तिष्क का जो अग्र मस्तिष्क है, मस्तिष्क की बात करें तो विकास की आरंभिक अवस्था में मस्तिष्क को तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें आपका एक तो अग्र मस्तिष्क आ जाता है, उसके बाद जो मध्य मस्तिष्क फोर ब्रेन हो गया, मध्य मस्तिष्क मिड ब्रेन हो गया, फिर आपका तीसरा है पश्च मस्तिष्क जो हिंड ब्रेन है। तो इसमें जो भूख की संतुष्टि का एहसास है वो अग्र मस्तिष्क में किया जाता है। अग्र मस्तिष्क में मुख्य रूप से होता है सेरेब्रम, सेरेब्रम है और जो मस्तिष्क की सोचने की शक्ति को कंट्रोल करता है अग्र मस्तिष्क में जो सेरेब्रम होता है। मध्य मस्तिष्क और जो पश्च मस्तिष्क है उसमें सेरेबेलम होता है और मेडुला भी शामिल होता है। पश्च मस्तिष्क का कार्य होता है दृश्य और जो श्रवण उत्तेजनाओं की प्रतिक्रिया है उस पर सिर, गर्दन आदि में होने वाले परिवर्तन को कंट्रोल करता है पश्च मस्तिष्क। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पे, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप सहित भारत के समुद्र तट की लंबाई कितनी है? तो यहाँ पे टोटल पूछ लिया गया है समुद्र तट की लंबाई है, तो टोटल आपकी हो जाएगी यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है, जिसमें आपके अंडमान निकोबार लक्षद्वीप सहित है। टोटल यहाँ पे स्टेट की बात करें तो नौ स्टेट हैं जो कि ये समुद्र तट की बाउंड्री टच करते हैं, प्लस दो आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरी दो हैं, स्टेट नौ हैं, और अंडमान निकोबार जो द्वीप लक्षद्वीप है इनके सहित यहाँ पे टोटल हो रही है सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर है। और सबसे अधिक की मैं बात करूँ तो गुजरात की बाउंड्री बहुत बार पूछा गया है, कौन से स्टेट की बाउंड्री है जो समुद्र तट की लंबाई जिसमें सबसे अधिक है, तो वो है गुजरात की एक हज़ार दो सौ चौदह पॉइंट सात किलोमीटर यहाँ पे गुजरात की हो जाती है, जो कि सबसे लंबी है। और यहाँ पे मैं बात करूँ कौन से स्टेट हैं ये बाउंड्री टच करते हैं, तो इसमें आपके आ जाते हैं गुजरात है, महाराष्ट्र, गोवा। और केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो इसमें दमन दीव हो गया, पुडुचेरी दो केंद्र शासित प्रदेश हैं। स्टेट आपकी गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल हैं, ये समुद्र तट वाले हैं। और अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित है और इसका निर्माण सोलह सौ छप्पन में किया गया था?
तो सोलह सौ छप्पन में जो स्मारक का निर्माण किया गया था वो जामा मस्जिद है। ये सभी स्मारक दिल्ली में ही है, लेकिन जो सोलह सौ छप्पन में निर्माण हुआ है वो जामा मस्जिद हो जाएगा। जामा मस्जिद का निर्माण सम्राट शाहजहां ने किया था, ये पुरानी दिल्ली में स्थित है। बाकी जो ऑप्शन में दे रखे हैं कुतुब मीनार, तो कुतुब मीनार का निर्माण ग्यारह सौ निन्यानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी प्रथम स्टोरी बनाई थी। फिर अन्य जो तीन स्टोरी हैं वो इल्तुतमिश ने बनाई थी और लास्ट एक तुगलक ने भी बनाई थी। तो ग्यारह सौ निन्यानवे में इसकी प्रथम स्टोरी कुतुबुद्दीन ऐबक ने निर्माण किया था, ये भी दिल्ली में हो जाएगा। और लाल किले की बात करें तो लाल किला भी दिल्ली में है, जो कि सोलह सौ उनतालीस में इसका निर्माण स्टार्ट हुआ था, सोलह सौ अड़तालीस में पूर्ण हुआ था। यहाँ पर इसके वास्तुकार से बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है कि लाल किले के आर्किटेक्ट कौन है, तो उस्ताद अहमद लाहौरी। ये कौन है? उस्ताद अहमद लाहौरी इनके आर्किटेक्ट हैं। इंडिया गेट ये भी आपके दिल्ली में है और इससे क्वेश्चन पूछा जाता है इसे किसने डिजाइन किया है, तो ये डिजाइन हुआ है दोस्तों एडविन, एडविन ल्यूटियंस, एडविन ल्यूटियंस के द्वारा इसको डिजाइन किया गया है। तो इंडिया गेट है और इस ये एस्टेब्लिश्ड हुआ है उन्नीस सौ इक्कीस में, दस फेब उन्नीस सौ इक्कीस को इंडिया गेट हुआ था स्थापित। अगला सवाल यहाँ पे ऑफ साइड ट्रैप शब्दावली का प्रयोग कौन से स्पोर्ट में किया जाता है? ऑफ साइड ट्रैप जो टर्म है इसका प्रयोग होता है फुटबॉल में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑफ साइड ट्रैप है शब्दावली का प्रयोग फुटबॉल में किया जाता है। अगला सवाल, ब्लैक होल की पहली तस्वीर किस वर्ष में और कौन से कितने टेलीस्कोप है जो आकाश लोचन है इनकी मदद से ली गई है? तो ब्लैक होल की जो प्रथम तस्वीर ली गई है वो आपकी दो हज़ार उन्नीस में ली गई थी, ग्यारह अप्रैल को। ग्यारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को ब्लैक होल की पहली तस्वीर जारी की गई थी। किसके द्वारा जारी की गई थी? तो नासा के खगोल शास्त्री ने पहली बार ब्लैक होल की तस्वीर जारी की। और इसमें जो ब्लैक होल की पहली तस्वीर है, जो टेलीस्कोप है उसका नाम है इवेंट, तो ये भी पूछ लें तो टेलीस्कोप का नाम है इवेंट होराइजन। इवेंट होराइजन नाम के आठ टेलीस्कोप दो हज़ार उन्नीस और आठ आकाश लोचन जो टेलीस्कोप हैं इनके समूह से ये ली गई है। माना जा रहा है कि ब्लैक होल पृथ्वी से चार हज़ार किलोमीटर हैं, वो चार हज़ार नहीं चार हज़ार करोड़ किलोमीटर, कितना दूर आप इमेजिन कर सकते हो, चार हज़ार करोड़ किमी दूर स्थित है। और इसकी यहाँ पे इमेज ले ली गई है आठ टेलीस्कोप की मदद से, जिसका नाम है इवेंट होराइजन। ग्यारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को ये नासा के खगोल छात्र शास्त्री ने रिकॉर्ड लिया है। निम्नलिखित में से कवि कौन है जिन्होंने बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित की रचना की है? बुद्ध चरित की रचना जो की है वो अश्वघोष ने की है। किन्होंने की है? अश्वघोष, इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल यहाँ पे, आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार वर्तमान अमेरिकी डॉलर में सकल घरेलू उत्पाद के मामले में भारत है वो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। कौन सी, कितने रैंकिंग पर है अभी जो 2018-19 का आर्थिक सर्वेक्षण है, तो अमेरिका डॉलर में जीडीपी के मामले में, सकल घरेलू उत्पाद के मामले में भारत सबसे सातवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इससे पहले 2017 की बात करें तो 2017 में भारत था पांचवीं रैंकिंग पर। अभी यहाँ पे रैंकिंग है वो लुढ़क चुकी है, पाँचवें से सातवां आ चुका है और इस सूची में ब्रिटेन और फ्रांस पाँचवें और छठे स्थान पर पहुँच गए हैं। ब्रिटेन आपका पाँचवें पर है, यूके ब्रिटेन, और छठे पे है यहाँ पे फ्रांस है और सातवें पे इंडिया है। और पहले जो 2017 में रैंकिंग थी उसमें भारत फ्रांस को पछाड़कर आगे पहुँचा था, लेकिन इस बार जीडीपी की रैंकिंग के मामले में वो फिसल गया है। अब की बार जो प्रथम रैंकिंग की बात करें आपके 2018-19 की, तो फर्स्ट यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की हो जाती है, सेकंड आपके चाइना की है, थर्ड हो जाती है जापान की, चौथी हो जाती है जर्मनी की, पांचवी यहाँ पे ब्रिटेन की है, छठी फ्रांस की है, सातवीं है आपकी इंडिया की। ओके, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। पीला तरल पदार्थ पीयूष कोलोस्ट्रम किसके द्वारा स्रावित होता है? तो पीयूष है, कोलेस्ट्रॉम बोला जाता है। ये स्तनपान के प्रारंभिक दिनों में माँ के द्वारा स्रावित किया जाता है, तो स्तनपान के दौरान ये स्रावित होता है पीयूष कोलेस्ट्रॉम। पीने के पानी के माध्यम से आर्सेनिक विषाक्तता के तत्काल लक्षण क्या है? तो पीने के पानी के माध्यम से जो आर्सेनिक की अशुद्धि आ जाती है पानी में, तो उस केस में जो तत्काल लक्षण नजर आएंगे उसमें आपकी दस्त होगी, दस्त तत्काल लक्षण है। बाकी लॉन्ग टाइम में त्वचा क्षति ये प्रमुख इसका लक्षण रहता है। और दोस्तों यदि यहाँ से एक ऐसा भी क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि इससे पहले भी आया हुआ क्वेश्चन है कि भारत जैसे देश हैं जो विकासशील देश हैं, तो भारत में आर्सेनिक की जो स्वीकृत मात्रा रहती है पेयजल में वो कितनी है स्वीकृत मात्रा? तो भारत में है 50 ppb स्वीकृत मात्रा जो पानी में है, इससे कोई नुकसान नहीं है, तो भारत में मानी जाती है 50 ppb। और जो विकसित देश हैं उसमें मानी जाती है 10 ppb, तो इसको भी ज़रूर याद रखना है। निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर में विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है? तो विश्व का सबसे बड़ा अभी वर्तमान में तो दोस्तों मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया वाला है मेलबर्न। तो यहाँ पर मेलबर्न विश्व क्रिकेट ग्राउंड है, दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। ये क्षमता के आधार पर है कि कितने दर्शक की यहाँ पे देखने की क्षमता है। तो मेलबर्न में फ़िलहाल एक लाख चौबीस की क्षमता है। और अभी सेकंड स्थान पे जो नंबर आता है वो आपका भारत का ही है, कोलकाता का ईडन गार्डन। तो ईडन गार्डन की जो क्षमता है वो है छियासठ हज़ार है। इसके साथ ये क्षमता के अकॉर्डिंग नंबर दो पर आता है ईडन गार्डन, प्रथम मेलबोर्न है। लेकिन यहाँ पर एक और स्टेडियम बन गया है जो कि है अहमदाबाद शहर में मोटेरा इलाका में, अहमदाबाद के मोटेरा इलाके में है। इस स्टेडियम का नाम है सरदार पटेल गुजरात स्टेडियम। तो सरदार पटेल गुजरात स्टेडियम है, इसकी क्षमता है एक लाख दस हज़ार, जो एक लाख चौबीस थी क्षमता मेलबर्न की। यहाँ पर देखिए रिकॉर्ड बन चुका है एक लाख दस हज़ार की क्षमता के साथ सबसे बड़ा स्टेडियम अहमदाबाद मोटेरा सरदार पटेल गुजरात स्टेडियम हो गया है। शिक्षा का अधिकार की व्यवस्था को कौन से संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा भारतीय संविधान में जोड़ा गया था? तो शिक्षा के अधिकार की व्यवस्था को यहाँ पे एट्टी सिक्स्थ संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है और ये संविधान संशोधन हुआ है दोस्तों दो हज़ार दो में ये अधिनियम आया था। भारत का संविधान छियासीवां संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो, इसमें एक नया अनुच्छेद आया था इक्कीस ए को जोड़ा गया था जिसमें शिक्षा के अधिकार से संबंधित है और राज्य को छः से लेकर चौदह साल तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी। ये है आपका एट्टी सिक्स्थ संविधान संशोधन दो हज़ार दो का क्वेश्चन। और लास्ट क्वेश्चन है which of the following statement about subsistence farming is incorrect. कौन सा यहाँ पर सबसिस्टेंस यानी कि जो निर्वाह खेती है, निर्वाह कृषि है, उसके बारे में गलत है। निर्वाह खेती का मतलब नाम से स्पष्ट है कि निर्वाह के लिए है, यहाँ से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बनेगा निर्वाह खेती से। तो इसमें जो प्रथम स्टेटमेंट है कि इस तरह की खेती में घरेलू श्रम का उपयोग किया जाता है, household labour is used in the kind of farming, घरेलू श्रम का उपयोग किया जाता है। पूछा है कौन सा गलत है। सेकंड यहाँ पे shifting cultivation falls under this category है, जो शिफ्टिंग खेती इसी श्रेणी में आती है। थर्ड दे रखा है modern and high end technology is used in the kind of farming, यानी इस तरह की खेती में आधुनिक और उच्च तकनीकी का उपयोग किया जाता है। चौथा है it is practice to meet the needs of the farmers family, किसान परिवारों की जरूरतों को पूरा करने के लिए इसका अभ्यास किया जाता है, प्रैक्टिस की जाती है। तो इसमें जो तीन नंबर वाला स्टेटमेंट है कि इसमें हाई एंड टेक्नोलॉजी का उपयोग होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक निर्वाह की खेती है जो किसान के लिए बहुत ही कम या कोई लाभ नहीं देती है। तो ये केवल मामूली आजीविका चलाने के लिए खेती की जाती है जो कि है सबसिस्टेंस फार्मिंग यानी निर्वाह खेती। तो दोस्तों इस शिफ्ट में तेईस अक्टूबर को जो जूनियर इंजीनियर का पेपर हुआ है DSSSB का, तो ट्वेंटी क्वेश्चन जीके के कंप्लीट हो चुके हैं। और इस एग्जाम के आपके पास कोई भी शिफ्ट पेपर है तो आप व्हाट्सएप ज़रूर कीजिए eight three zero six nine three two four one six पर, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है। सभी इंपॉर्टेंट pdf फाइल वो भी चेक कर लीजिए और इसकी pdf फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर जल्दी मिल जाएगी, तो उसको ज्वाइन कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।